देखना ओमिशन के बाद एक और एंट्री है, एंट्री है हमारा नंबर 13, कहता है आज चेक या फिर बीआर, दोनों में से कोई भी वर्ड हो सकता है, चेक हो सकता है चाहे बीआर हो सकता है, डिपेंड ऑन क्या हमारे क्वेश्चन में बोला हुआ है। रिसीव फ्रॉम सोहन, सोहन से मैंने रिसीव किया 6000, बिकम डिसऑनर्ड, और जब मैंने सोहन से लिया था, लेने के बाद डिसऑनर्ड हो गया, तो यहाँ पे रिसीव करने का कोई लेना देना नहीं है डिसऑनर्ड पे, क्योंकि यहाँ पे डिसऑनर्ड बोला गया है तो हमारा मेन कॉन्सेंट्रेट होना चाहिए भाई चेक डिसऑनर्ड हुआ है या फिर हमारा बिल रिसीवेबल डिसऑनर्ड हुआ है। और debit to sales return account, देखो जब हम किसी से चेक रिसीव करते हैं तो एंट्री क्या होना चाहिए रिसीव करने का। रिसीव अगर मैंने राम से किया है तो bank account debit to Ram होना चाहिए, ठीक है ना, सिंपल एंट्री है। बैंक को डेबिट किया और टू राम किया, वो तो रिसीव का है, लेकिन रिसीव की एंट्री से यहाँ कोई रिलेशन नहीं है। ये कहना चाहता है कि जो हमने रिसीव किया था वो डिसऑनर्ड हुआ है पार्ट, तो हमारे यहाँ डिसऑनर्ड है। तो आपको अच्छे से पता है जब रिसीव करा था तो bank account debit to Ram किया मैंने, डिसऑनर्ड होगा तो एंट्री रिवर्स हो जाएगा, राम टू बैंक। तो यहाँ पे हमारा चेक हो तो बैंक वर्ड यूज करेंगे, और अगर बीआर के बारे में बोला जाए तो बिल रिसीवेबल ही यूज करना है आपने, ठीक है ना। मैंने दोनों पॉइंट डाल दिया, दोनों एक जैसा ही है। तो इसका करेक्ट एंट्री क्या होगा, करेक्ट एंट्री, करेक्ट एंट्री इसका करेंगे हम, डिसऑनर्ड हुआ है और सोहन से हुआ है तो सोहन, मैं चेक को लेके चल रहा हूं, ठीक है ना, चेक सोहन डेबिट और टू बैंक। अगर बीआर को लेके चलता तो टू में क्या रखता मैं, बीआर रखता, सिंपल। तो ये हमारा करेक्ट एंट्री हो गया। इसके बाद हमें करना पड़ेगा इनकरेक्ट एंट्री। इनकरेक्ट एंट्री में क्या है, मैंने डेबिट कर दिया। जब कभी बोला जाए ना डेबिट किया क्रेडिट किया, तो जो डेबिट बोला गया तो डेबिट में ही एरर है, क्रेडिट में जो था वो वैसा ही लिखा है। तो बस ये डेबिट की बात कहता है, मैंने सेल्स रिटर्न लिख दिया है, तो एंट्री करा होगा मैंने sales return account debit to, मैंने क्या कर दिया होगा बैंक, सिर्फ डेबिट में एरर किया है मैंने, और ये 6000 रुपए से एंट्री कर दिया। सेम अगर बीआर होता तो मैं क्या करता, sales return account debit to bank की जगह पे लिख देता मैं बीआर। अब हम इसको क्या करेंगे, रिवर्स करेंगे। रिवर्स करना है, किस एंट्री को रिवर्स करने जा रहा हूं, इनकरेक्ट को, तो हो जाएगा bank debit
Bank to sales
bank to sales return.
Bank account debit to sales return, amount आ गया सिक्स थाउजेंड, ठीक है। अब चलो इसके अंदर हम रेक्टिफाई अगर करें तो देखो बैंक यहाँ पे क्रेडिट है और बैंक डेबिट है और अमाउंट दोनों का सेम है, तो कोई माइनस प्लस अगर हम करते हैं तो जीरो बचेगा। इट मीन्स ये आपस में कैंसिल हो गया। और एक रेक्टिफाई एंट्री निकालो, क्या आता है, सोहन टू, तो रेक्टिफाई एंट्री आ गया हमारा सोहन टू सेल्स रिटर्न, ये आ गया छह हजार, ठीक है। अगर मैं इस एंट्री को डायरेक्ट सोचूं तो, अ, बिना चार एंट्री करे हुए कैसे करेंगे? मैंने गलती से एंट्री ये करा है, आप रॉन्ग एंट्री सोच लो, करेक्ट नहीं सोचना। एंट्री हमने सेल्स रिटर्न को डेबिट किया, सेल्स रिटर्न होना ही नहीं चाहिए भाई डेबिट, तो गलती से डेबिट इसको क्रेडिट कर दो। देखो राइट रेक्टिफाई में क्रेडिट हो रहे हैं, और जो चीज हमें डेबिट करना था वो तो किया ही नहीं। क्या डेबिट करना चाहिए था हमें? हमें डेबिट करना चाहिए था सोहन को, तो सोहन को हमने क्या करा, डेबिट। अब डायरेक्ट जैसे जैसे प्रैक्टिस पे करोगे आप, तो आप इसका रेक्टिफाई एंट्री ना चार एंट्री के बजाय आप एक बार में ही आप इसका रेक्टिफाई एंट्री कर पाओगे, लेकिन उसके लिए आपको प्रैक्टिस चाहिए, ठीक है। तो एक बार इलेवन एंट्री, थर्टीन एंट्री नोट करो, इसके बाद फोर्टीन एंट्री करेंगे हम सिंगल एंट्री, ठीक है। इसको फटाफट से नोट करिए आप। देखिए <coughs> नेक्स्ट एंट्री हमने थर्टीन के बाद फोर्टीन करना है, और फोर्टीन में क्या करेंगे हम, सिंगल साइडेड एरर। अब ये सिंगल साइडेड एरर क्या होता है, या इसको हम वन साइडेड एरर के नाम से भी जानते हैं। क्या होता है वन साइडेड एरर? इसके अंदर एक साइड एरर आपको पता चल जाता है कि ये एरर है, और सेकंड साइड में क्या आना चाहिए हमें नहीं पता चल पाता, तो दूसरा साइड हमारा ब्लैंक रह जाता है, हमें समझ ही नहीं आता वहाँ क्या लिखेंगे। तो क्या हम जर्नल एंट्री अगर पूरा नहीं करते, मान लो मैं जर्नल एंट्री करूँ सिर्फ, सपोज करो मैंने करा sales return debit, sales return debit सौ रुपए, ठीक है, और टू में मैंने कुछ भी नहीं लिखा, क्या ट्रायल बैलेंस मैच होगा हमारा? नहीं होगा, मिसमैच होगा। अगर ट्रायल बैलेंस मैच नहीं होगा तो बताओ क्या फाइनल अकाउंट बन पाएगा? क्योंकि फाइनल अकाउंट जो हम बनाते हैं वो किसके थ्रू बनता है? ट्रायल बैलेंस के थ्रू। तो ट्रायल बैलेंस मिसमैच होगा तो फाइनल अकाउंट में आपका बैलेंस शीट भी मिसमैच ही रहेगा। आपको सिंगल साइडेड एरर कैसे पता चला? मैंने बोला sales return debit hundred instead of eighty, यानी 80 के बजाय मैंने सेल्स रिटर्न को डेबिट कितने से किया हुआ है, करना 80 था और कर दिया मैंने 100, लेकिन ये तो नहीं बताया कि सेल्स रिटर्न करा किसको है या किस, सॉरी किसने किया है, राम ने किया है, मोहन ने, तो यानी टू वाले साइड आपको बता ही नहीं रहा। तो अगर हम इसको करेक्ट कर भी दे, इसको मिटा के, मुझे पता चल गया भाई सेल्स रिटर्न में मुझे 80 लिखना था और गलती से 100 लिख रखा है। मैंने बोला sales return recorded as a 100 instead of 80, तो इंस्टेड के बाद वाला हमेशा सही होता है। तो लिखना था हमें 80, लिखा 100। तो चलो भाई हम इसको अगर ठीक कर भी लें, अगर मैं इसको 80 कर भी लेता हूं ठीक करके, तब भी देखो टू साइड का तो हमें कुछ अता पता चल ही नहीं रहा कि क्या लिखना चाहिए, अभी भी नहीं पता। तो क्या ट्रायल बैलेंस मैच होगा? अभी नहीं होगा। हमने रेक्टिफाई कर दिया है, जो सिचुएशन गिवन था उसको रेक्टिफाई कर दिया, लेकिन अभी भी हमारा मैच नहीं होगा। तो ऐसे सिचुएशन में बैलेंस शीट बनाने के लिए सिर्फ पर्पस के लिए हम, हमें क्या होता है कि हमें बैलेंस शीट 31 मार्च का बनाना पड़ता है एक सर्टेन डेट पे, और एक तारीख तक हमें बना के इनकम टैक्स के अंदर, एक तारीख तक बना के हमें कंपनीज एक्ट के अंदर हर किसी को रिप्रेजेंट करना पड़ता है। अगर उस स्पेसिफिक डेट तक नहीं कर पाए तो हमारे ऊपर गवर्नमेंट क्या लगाता है, पेनल्टी। जैसे कंपनी के केस में 30 सितंबर, अगर 30 सितंबर तक मैं अपनी बैलेंस शीट नहीं बनाऊंगा तो गवर्नमेंट मेरी कंपनी के ऊपर फाइन लगाएगी। फाइन कितना हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, 1 लाख हो सकता है, 1.5 लाख, 2 लाख, कुछ भी फाइन लगाएगी। तो मान लो आप बैलेंस शीट बनाने जा रहे हो 15 सितंबर से, 15 सितंबर को करा, ट्रायल बैलेंस मिसमैच आ रहा है, 16, 17, 18, 19, 20, 21, ऐसे करते करते हमारा 29 सितंबर आ गया। लास्ट डेट क्या है, 30 सितंबर। तो अब 30 सितंबर तक गलती ढूंढ ही नहीं पा रहे। तो लास्ट एक ऑप्शन बचता है कि हमें बैलेंस शीट तो बनाना है फाइन से बचने के लिए, तो हम बचने के लिए सस्पेंस डाल देते हैं। सस्पेंस का मतलब क्या होता है हमारा कि यहाँ पे इस साइड में कुछ ना कुछ है जिसका हमें अभी नहीं पता चल रहा, लेकिन जब पता चलेगा तो हम क्या करेंगे, इसको ठीक करके दिखा देंगे। अगर मैं यहाँ पे सस्पेंस को लिख दूं, सपोज करो अगर मैं सस्पेंस लिख दूं 80 से, तो अब तो हमारा ट्रायल बैलेंस मैच हो जाएगा क्योंकि डेबिट और क्रेडिट भी है और हमारा बैलेंस शीट भी बन जाएगा, और जिसकी वजह से हम फाइन देने से क्या होगा, बच जाएंगे, फाइन नहीं दे देंगे। तो इसलिए हम यहाँ पे क्या मैच कर देते हैं, सस्पेंस से। सस्पेंस क्यों लगाया, ताकि हम अभी फिलहाल टेम्परेरी अपना अकाउंट क्या कर पाए, मैच, लेकिन जब बाद में पता चलेगा तो हम इसको क्या कर देंगे, रेक्टिफाई कर देंगे। पूरे लाइफ टाइम तक नहीं रखना आपने सस्पेंस, सिर्फ टेम्परेरी बेसिस पे एक कुछ ना कुछ तो रखना था सस्पेंस। अब यहाँ पे क्रेडिट में राम भी हो सकता है, मोहन भी हो सकता है, सोहन भी हो सकता है, कुछ और भी हो सकता है, ये हमें नहीं पता। लेकिन जब 30 सितंबर को सारा काम करके गवर्नमेंट को दे देंगे और उनसे हम रिक्वेस्ट करेंगे जाके, सर अभी कुछ गलतियाँ रह गई है, लेकिन फिर भी हमने अपनी तरफ से पूरी कोशिश करी है और गलती जो रह गई है वो रह गई है क्रेडिट साइड में, और जब हम इसको ठीक करेंगे तो हम आपको दोबारा एक रिव्यू करके न्यू बैलेंस शीट दे देंगे, अभी हमारे ऊपर फाइन वगैरह मत लगाइए। तो सस्पेंस अकाउंट क्यों यूज किया जाता है? ताकि टेम्परेरी बेसिस पे हम अपने अकाउंट को मैच कर पाए, अपने अकाउंट्स को हम क्या कर पाए, ठीक कर पाए। लेकिन इन फ्यूचर में जैसे ही आपको एरर पता चलता है तो आप इस सस्पेंस को हटा के क्या कर दोगे, उसका नाम डाल दोगे। जैसे मान लो टू में राम लिखना था, मुझे छह महीने बाद पता चला, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा बताओ, सस्पेंस हटा के क्या कर दूँगा, टू राम कर दूँगा, ठीक है ना। तो सिंगल साइडेड एरर के अंदर आपको या तो डेबिट में ही क्या गलती है डेबिट का ही बताएगा, क्रेडिट तो भूल जाओ के बताएगा, या क्रेडिट में ही क्या गलती है क्रेडिट का बताएगा, डेबिट तो भूल जाओ क्या बताएगा वो। तो यानी वन साइडेड एरर इसी को बोलते हैं, जिसको मैंने टॉपिक का नाम दिया है single sided error. Single sided error के अंदर हमें दो बातों को समझना पड़ेगा। सबसे पहले, वैसे तो एंट्री में भी देखेंगे, पहले दो बातों को, एक समझना पड़ेगा हमें ओवरकास्ट को, कि ओवरकास्ट का मतलब क्या होता है। एक समझेंगे ओवरकास्ट को हम और भी एक वर्ड के नाम से जानते हैं, एक्सेस, एक नाम से और जानते हैं एक्सेस। ओवरकास्ट को एक्सेस के नाम से भी जानते हैं, और अंडरकास्ट समझना पड़ेगा एक, और इसको एक और नाम है शॉर्ट, ठीक है ना। हम डिफरेंट डिफरेंट तरीके के देखेंगे क्या है, और ऐसे करके हमारा बहुत आसान रहेगा। जैसे अब तक तेरह एंट्री में हमें कोई समस्या नहीं आई, आगे भी नहीं आएगी। अंडरकास्ट, अच्छा अंडरकास्ट, अंडरकास्ट का मतलब होता है कम लिखना, ठीक है ना। इसका मतलब क्या होता है हमारा, कम लिखना। और ओवरकास्ट का मतलब क्या होता है, ज्यादा लिखना। सिंपल वर्ड में देखे तो अंडरकास्ट का मतलब कम, ओवरकास्ट का मतलब ज्यादा। अब ज्यादा हम हमारे पास लिखने के दो ही चीज हैं। अब एक तो डेबिट वाला आइटम होगा ज्यादा लिखने वाला, और एक होगा क्रेडिट वाला आइटम ज्यादा लिखने वाले। डेबिट वाले दो आइटम है, चलो हम सिक्स चैप्टर पे पहुँच गए अपने। डेबिट वाले कितने आइटम थे, या तो एक्सपेंस होगा या एसेट होगा, और क्रेडिट वाले दो आइटम होंगे, इनकम या या लाइबिलिटी। ये मैं एक वर्ड में भी खत्म कर सकता हूं चाहूं तो, और ये खत्म भी हो जाएगा, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में बता दूं। तो जब ज्यादा लिखेंगे तो ज्यादा कहां कहां लिखा जा सकता है, खर्चे में ज्यादा लिखा जा सकता है, इनकम में ज्यादा लिखा जा सकता है, एसेट्स में ज्यादा लिखा जा सकता है, लाइबिलिटी में ज्यादा लिखा जा सकता है, ठीक है। तो ज्यादा लिखने का मतलब हमें ठीक करने के लिए उसको क्या करना पड़ेगा, कम। अगर मैंने गलती से 100 को 150 लिख दिया तो भाई सही करो, सही कैसे करोगे, 100 लिखकर कम करना पड़ेगा। तो इस कोई से भी पॉइंट्स हो इसमें से, चाहे आपका ये हो, चाहे आपका ये हो, चाहे ये, इन सबको ठीक करने के लिए हमें कम करना पड़ेगा, ठीक है। और कम करने के लिए हम साइड को क्या करेंगे, चेंज कर देंगे। जैसे मैंने बोला हमने 50 रुपए सैलरी ज्यादा लिखा हुआ है डेबिट करके, तो बताओ कैसे ठीक करें, 50 रुपए को क्रेडिट करके ठीक कर देंगे। ऐसे मैं बोलूं सेल्स को मैंने 100 रुपए से ज्यादा लिखा हुआ है, तो सेल्स तो भाई क्रेडिट होता है, ज्यादा लिखा हुआ है तो डेबिट करके क्या कर देंगे हम, ठीक कर देंगे। ऐसे मैं बोलूं यहाँ पे बिल्डिंग मैंने 500 रुपए से ज्यादा लिखा हुआ है, तो सबसे पहले सोचो बिल्डिंग कौन से वाला आइटम है, डेबिट वाला आइटम है, ज्यादा लिखा है ठीक करने के लिए कम करेंगे और उसे क्रेडिट कर देंगे, साइड चेंज कर देंगे। सिंगल साइडेड एरर है तो आपको दूसरा साइड तो मिलेगा नहीं भाई, क्या है, तो दूसरे को मैच किससे करेंगे हम, सस्पेंस से। मैच किससे कर देंगे, सस्पेंस से। आपको बस इसका साइड चेंज करना पड़ेगा। सेम ऐसे अंडर कास्ट के अंदर क्या मतलब होता है अंडर कास्ट का, कम। यहां पे भी दो चीजें हो सकती है, डेबिट वाले आइटम कम हो सकता है और क्रेडिट वाला आइटम कम हो सकता है। अब डेबिट वाले आइटम कितने होंगे हमारे पास, दो हो सकता है, एक्सपेंस और एसेट। और क्रेडिट वाले कितना आइटम होंगे बताइए, इनकम और लाइबिलिटी। बड़ा ही सिंपल है। इन सबको ठीक करने का तरीका क्या है हमारा, हमें इन सबको क्या करना पड़ेगा, ज्यादा करना पड़ेगा। और ज्यादा करने के लिए फिर से हमें क्या करना चाहिए, साइड चेंज करना चाहिए या उसी दिशा में चलना चाहिए। अब ध्यान से सुनना, बिल्डिंग मुझे 100 लिखना था और मैंने लिखा 80, तो 20 और बिल्डिंग बढ़ाना पड़ेगा। तो बिल्डिंग डेबिट वाला है या फिर क्रेडिट वाला, डेबिट वाला है ना। तो हमें, मैंने दोबारा मैं देखो लिख भी देता हूं, मेरे पास बिल्डिंग मैंने लिख रखा है 80 रुपए से, लेकिन लिखना कितना चाहिए, तो मुझे डेबिट वाले बिल्डिंग को और बढ़ाना है, तो डेबिट को इंक्रीज करने के लिए क्या करते हैं?
डेबिट को इंक्रीज करने के लिए डेबिट ही करेंगे और डेबिट को डिक्रीज करने के लिए क्रेडिट करते हैं। तो जब हमारा ऑलरेडी कम है तो ठीक करने के लिए हमें ज्यादा करना पड़ेगा, लेकिन साइड को चेंज नहीं करना। Side change, side not change. आप खुद सोचो एक बार, मैंने सेल्स लिखना था बीस रुपए, लिखा है पंद्रह, तो और सेल्स लिख दो भाई। तो कैसे लिखें और सेल्स? क्रेडिट करके लिखें या डेबिट करके लिखें? पहले से ही पंद्रह क्रेडिट था, मैंने बोला और सेल्स लिखो तो कितना और क्रेडिट कर दोगे? पांच रुपए और क्रेडिट। तो जब हमारा कम होता है ना तो हम उसे ज्यादा करते हैं, तो जब ज्यादा करेंगे तो साइड चेंज नहीं होगा, उसी साइड को इंक्रीज कर दिया जाएगा। लेकिन अगर ज्यादा लिख रखा है तो कम करना पड़ेगा, तो कम करने में साइड क्या करना पड़ेगा, हमें चेंज करना पड़ेगा। समझ में आ रहा है ये क्या मैं पॉइंट बता रहा हूँ, लॉजिक ये, ठीक है ना? ये ध्यान रखना है आपको बस, और बाकी तो कुछ भी नहीं है इसके अंदर ज्यादा। जैसे मैं लिखता हूं यहाँ पे एक सेंटेंस, एंट्री नंबर चौदह, मैंने लिखा सेल्स रिटर्न ओवरकास्ट बाय वन हंड्रेड। इसका मतलब सेल्स रिटर्न ज्यादा है, तो ज्यादा वाले में क्या करना पड़ेगा, हमें साइड को चेंज करना पड़ेगा, ठीक है ना। ओवरकास्ट, तो सबसे पहले आप सोचो सेल्स रिटर्न डेबिट वाला आइटम है, साइड चेंज तो तभी करेंगे जब हमें उसका पहले ओरिजिनल साइड पता चले, उसी के बाद चेंज करेंगे। तो सेल्स रिटर्न डेबिट वाला आइटम है, क्योंकि सेल्स क्रेडिट है तो सेल्स रिटर्न डेबिट वाला आइटम है। इसमें चार एंट्री करने की आवश्यकता नहीं है, एक एंट्री में ही कर देंगे। तो सेल्स रिटर्न डेबिट वाला आइटम है, साइड चेंज करेंगे तो हम कर देंगे suspense account debit, account debit to sales return सौ रुपए। उससे सिंपल है जो हमने तेरह एंट्री करा है, बस यहाँ पे समझ में आना चाहिए। और इसमें से एक पक्का है, आपके चार एंट्री आएंगे एग्जाम में, इसमें से एक पक्का आएगा आपका, कोई भी आ सकता है। सेम ऐसे मैंने बोला आपको कि हमारा जो है परचेज ओवरकास्ट बाय फिफ्टी, सेकेंड एंट्री मैं इधर लिख रहा हूं, परचेज एंट्री नंबर फिफ्टीन, परचेज ओवरकास्ट या एक्सेस लिख सकते हैं हम इसे, ओवरकास्ट बाय फिफ्टी, पचास रुपए से हमारा परचेज ज्यादा है, तो ज्यादा है तो हमें साइड चेंज करना ही पड़ेगा। तो सबसे पहले तो ये देखो इसका ओरिजिनल साइड क्या है, तो परचेज का ओरिजिनल साइड क्या होता है, क्या करना पड़ेगा, क्रेडिट, तो एंट्री होगा सस्पेंस टू परचेज। समझ में आ रहा है आपको? ठीक है। अब चलो ऐसे हम कह, हम एक और एंट्री देखते हैं। मैंने बोला कि सेल्स ओवरकास्ट या सेल्स ओवरकास्ट ही रखते हैं हम अभी पहले फिलहाल। एक एंट्री, इसका एंट्री नहीं है, ये मत सोचना मैं इसका कर रहा हूं, चलो यहां कर देता हूं। 15 के बाद 16, आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है sales overcast by 2000, sales overcast by 2000। सबसे पहले साइड चेंज होगा या नहीं होगा? क्योंकि भाई ओवरकास्ट वाला कॉन्सेप्ट है। अब सेल्स का ओरिजिनल साइड क्या होता है? क्रेडिट होता है, तो इसको हमें डेबिट, तो एंट्री क्या बन जाएगा? Sales account debit to suspense. समझ में आ रहा है आपको? तो इसका रेक्टिफाई एंट्री हम कर देंगे, मैं साइड में कर रहा हूं, सेल्स डेबिट टू सस्पेंस 2000। ठीक है, ऐसे मैं बोलूं आ, एक दूसरे दूसरे लैंग्वेज से पहले आपको कितने एंट्री लिख ली आपने? 14, 15 और 16। इसको नोट करिए, फिर मैं 3-4 एंट्री अभी और करूंगा जिसके अंदर ये पूरा कॉन्सेप्ट कवर हो जाएगा। ध्यान से देखना आप, एक एंट्री मैंने लिखा है यहाँ पे, sales return record as 100 instead of 30। तो अब एक बात ध्यान रखना, मैंने इंस्टेड ऑफ 30 बोला है, इसका मतलब क्या है कि इंस्टेड के बाद जो ये वाला इंस्टेड के बाद जो हमारा अमाउंट होता है वो लिखना चाहिए, यानी ये करेक्ट होता है, ये ध्यान रखना है आपने, ठीक है। और उससे पहले जो रिकॉर्ड कर लिया तो एक पार्ट आपको करेक्ट पता ही चल गया, तो बट ऑब्वियस है दूसरा क्या होगा, इनकरेक्ट होगा, सिंपल लैंग्वेज में। अब आपको जजमेंट लेना होगा कि हमने सेल्स, अ, परचेज रिटर्न को ज्यादा लिखा या कम लिखा। हमें लिखना चाहिए 30, लिख रखा है 100, तो कितने से ज्यादा, तो रेक्टिफाई 70 से ही करना पड़ेगा। यानी ओवरकास्ट का केस हो गया, आपने बोला सर 70 रुपए से ज्यादा लिख रखा है आपने परचेज रिटर्न को, तो क्या ये ओवरकास्ट वाला केस हो गया। अब परचेज रिटर्न का पहले ओरिजिनल साइड पता करो क्या होता है, क्रेडिट होता है, और ज्यादा लिख रखा है तो हमें क्या करना पड़ेगा, डेबिट। तो रेक्टिफाई एंट्री परचेज रिटर्न टू सस्पेंस 70 से करेंगे वो भी, ठीक है ना। हमें यहाँ ना तो 30 से करना है ना ही हमें 100 से करना है, किससे करना पड़ेगा, 70 से। 18 एंट्री देखो, मैंने लिखा परचेज बुक रिकॉर्ड या purchase rupees 600, purchase record excess by 200। मैंने लिखा परचेज को मैंने रिकॉर्ड किया है। अब देखो एक होता है परचेज बुक, बुक में दोनों साइड होता है, अकाउंट में सिर्फ परचेज की बात कर रहे हैं हम। तो परचेज यहाँ पे मैं एक के ही बात कर रहा हूँ, purchase record excess by 200। Purchase को हमने 200 से ज्यादा लिख रखा है, तो ओवर साइड का केस, आ, ओवर कास्ट का हो गया, साइड चेंज हो गया। परचेज का ओरिजिनल साइड पता करो, तो हम रेक्टिफाई क्रेडिट करेंगे, सस्पेंस टू परचेज। समझ में आ रहा है आपको ये? ठीक है। अब आ जाते हैं हम अंडरकास्ट वाले पॉइंट पे। Point number 19, sales undercast by 300। इसका मतलब क्या है हमारा, सेल्स को मैंने 300 रुपए से कम लिखा है, तो अंडरकास्ट वाले केस में हमारा साइड चेंज नहीं होगा, सेल्स का ओरिजिनल साइड अब भी क्रेडिट ही रहेगा। तो एंट्री करेंगे सस्पेंस, सस्पेंस टू सेल्स, ठीक है। 20 purchase return book short by 200। अब फिर से परचेज रिटर्न बुक शॉर्ट का मतलब क्या होता है, कम लिखा, अंडर का। साइड चेंज करेंगे क्या, नहीं करेंगे। अब हमें परचेज रिटर्न का जो ओरिजिनल साइड है वही पे क्रेडिट होता है, तो अब भी हमें परचेज रिटर्न क्रेडिट करना पड़ेगा। तो सस्पेंस टू समझ में आया आपको? इसके बाद एंट्री नंबर ट्वेंटी के बाद ट्वेंटी वन। चलो पहले ये चार एंट्री नोट करो, फिर और देखते हैं हम। अलग अलग तरीके से आपसे पूछा जा सकता है। तो एक एंट्री नंबर ट्वेंटी वन देखिए, कहता है सेल्स बुक लेस 41, लेस 41 का मतलब हमने इकतालीस रुपए कम लिखा है सेल्स बुक में, तो अंडर कास्ट का केस हो गया। और आगे कहता है 43 हमने ज्यादा लिखा है, ओवरकास्ट का केस हो गया। लेकिन एक ही क्वेश्चन में अंडरकास्ट भी कह रहा है, ओवरकास्ट भी कह रहा है, तो हम यहाँ पे एक तो दो एंट्री कर सकते हैं, अंडरकास्ट वाले को अंडरकास्ट के हिसाब से ट्रीट कर देंगे और ओवरकास्ट को ओवरकास्ट, या फिर एक फाइनल हम दोनों में से माइनस प्लस करके देखेंगे कि नेट में ओवरकास्ट हो रहा है या अंडरकास्ट हो रहा है। देखो इकतालीस रुपए कम लिखा, तिरतालीस रुपए ज्यादा लिखा, तो अल्टीमेटली दो रुपए ज्यादा लिखा गया है। अगर आप नेट बैलेंसिंग करो, इकतालीस कम लिखा था और एक जगह तिरतालीस रुपए ज्यादा लिख दिया है, तो नेट में आपने क्या लिखा हुआ है, ज्यादा ही लिखा है दो, तो दो रुपए से ओवरकास्ट ही माना जाएगा हमारा सेल्स बुक। तो हम दो एंट्री करने के बजाय एक एंट्री ही कर देते हैं। तो दो रुपए से ओवरकास्ट है क्या, सेल्स बुक। अब साइड चेंज होगा हमारा, सेल्स हमारा क्या होता है, साइड चेंज करेंगे तो डेबिट, तो एंट्री होगा हमारा sales account debit to suspense दो रुपए से। सबका रेक्टिफिकेशन तो बीइंग तो वही रहेगा, बीइंग रेक्टिफाई एंट्री पास, हमने रेक्टिफाई एंट्री क्या करा, पास कर दिया। इस एंट्री को भी नोट करिए आप।